आज Canada दूसरा Pakistan बन चुका है, दूसरा आतंकवाद का अड्डा बन चुका है, दूसरा गैंगस्टर का अड्डा बन चुका है, दूसरा नार्को टेररिज्म का अड्डा बन चुका है Canada. Canada बदनाम हो रहा है पूरी दुनिया के अंदर। खालिस्तान की बात है ना, मुद्दा खालिस्तान है ना, हम कहते बनाओ खालिस्तान, हम आपका समर्थन करते, बनाओ Canada के अंदर। Canada में बहुत जगह बनाओ, Canada के अंदर। भारत के अंदर कौन खालिस्तान चाहता है? ये चंद लोग नारे लगाने वाले, इनके कहने पे खालिस्तान बन जाएगा? इनको बता देना चाहता हूं, ये भारत धर्मशाला नहीं है, ये हिंदुस्तान है। ये गुरु तेग बहादुर हिंद की चादर, ये गुरु गोबिंद सिंह महाराज उनके साहबजादे जिनको नींव में जन्माया गया, ये उनके खून से सजा हुआ देश है।
All India anti terrorist front के चेयरमैन एम एस बिट्टा हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है। जिस तरीके से भारत और Canada के बीच कूटनीतिक विवाद शुरू हो गया है, कहीं ना कहीं इसका असर तमाम लोगों पर है। आइए जानते हैं किस तरीके से आप इसको देखते हैं, तमाम मुद्दे को आप किस तरीके से देखते हैं। ये आरोप जिस तरीके से प्रधानमंत्री Canada के ट्रूडो लगा रहे हैं भारत पर।
पहली बात तो मैं ये कहूंगा, ट्रूडो वो व्यक्ति है जिसने हिंदुस्तान को तोड़ने का काम कोशिश किया है। खालिस्तानी समर्थक कोई नहीं है, इसके पीछे Pakistan है, इसके पीछे चाइना है। Pakistan सीधा हिंदुस्तान से आज नहीं लड़ सकता है, चाइना हिंदुस्तान से नहीं लड़ सकता है, तो थ्रू Canada एक वहां पे अड्डा बना लिया इन्होंने। मुझे एक चीज मैं सवाल पूछना चाहता हूं आपसे, अगर Canada से कोई व्यक्ति, अगर अमेरिका से व्यक्ति, अगर ऑस्ट्रेलिया से कोई व्यक्ति या यूके से व्यक्ति जो इनका समर्थन करते हैं, अगर हिंदुस्तान में आके कहे कि हम Canada के टुकड़े कर देंगे, हम अमेरिका के टुकड़े कर देंगे, हम यूके के टुकड़े कर देंगे, क्या ऑस्ट्रेलिया के टुकड़े कर देंगे, मैं गारंटी से कहता हूं हिंदुस्तान, हिंदुस्तान की कोई भी सरकार हो कभी उनको शेल्टर नहीं देगी। ये हिंदुस्तान है, ये भारत है। भारत को तोड़ने वाले थ्रू Pakistan, थ्रू आईएसआई, तिरंगा झंडा हमारे राष्ट्र का मान सम्मान है, हिंदू मुसलमान सिख ईसाइयों का हमारा इज्जत है। उसके अशोक चक्र में Canada के अंदर उस पर खंजर थोपे जाते हैं, ये Canada के अंदर होता है। तो Canada ऐसे लोगों को जिन्होंने Punjab के अंदर हजारों बेगुनाहों का कत्लेआम कर दिया, छत्तीस हजार बेगुनाहों का खून बहा दिया, हजारों बहनों सुहाग उजाड़ दिए, हजारों बच्चे यतीम कर दिए, उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का कत्लेआम कर दिया। इनकी गलतियों से फिर चौरासी के दंगे हुए, ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, और वो जाके भगौड़े जाके Canada और अमेरिका जाके शरण ले ली।
खालिस्तान की बात है ना, मुद्दा खालिस्तान है ना, हम कहते बनाओ खालिस्तान, हम आपका समर्थन करते, बनाओ Canada के अंदर, Canada में बहुत जगह बनाओ, Canada के अंदर। भारत के अंदर कौन खालिस्तान चाहता है? ये चंद लोग नारे लगाने वाले, इनके कहने पे खालिस्तान बन जाएगा? इनको बता देना चाहता हूं, ये भारत धर्मशाला नहीं है, ये हिंदुस्तान है। ये गुरु तेग बहादुर हिंद की चादर, ये गुरु गोबिंद सिंह महाराज उनके साहबजादे जिनको नींवों में चुनवाया गया, ये उनके खून से सजा हुआ देश है। ये गुरु नानक देव जी महाराज की पवित्र स्थान है। पूरा हिंदुस्तान खालिस है। पूरे हिंदुस्तान में सिख जो हैं उनके गुरुद्वारा साहब है, वहां सबसे ज्यादा हिंदू, मुसलमान, ईसाई हरमंदर साहब पूरे देश के अंदर गुरुद्वारा साहब में नतमस्तक होते हैं। इन चंद लोगों के कहने पे खालिस्तान बनाएंगे? जो ट्रूडो का बयान है उसने दुनिया के अंदर ध्यान भटकाने के लिए भारत को हाईलाइट करने की कोशिश की है। भारत कभी नहीं चाहेगा हमारा देश के अंदर डिस्टर्ब हो, भारत कभी नहीं चाहेगा कि दुनिया के अंदर कोई देश डिस्टर्ब हो। पर दुनिया के अंदर अगर भारत को तोड़ने वाले लोग दुनिया के किसी हिस्से में जाके शेल्टर लेते हैं तो उस देश का काम है कि निकाल करके जिस देश में उनको वापस भेजे। ये मैं कहना चाहूंगा।
जिस तरीके से उन्होंने आरोप लगाए कि लॉरेंस बिश्नोई के साथ तमाम अधिकारी मिले हुए हैं और वो कहीं ना कहीं खुफिया एजेंसी तमाम लॉरेंस बिश्नोई के साथ काम कर रही है, इस तरीके के जो आरोप हैं और निज्जर तो खालिस्तानी आतंकवादी।
ओ मेरी बात सुनो, नहीं उसकी बात मान लेंगे हम।
जी
और जो हिंदुस्तान के अंदर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का आदमी अगर Canada की फेवर में, अगर इस फेवर में बयान देता है जो ट्रूडो ने बोला है, वो देश का दुश्मन है, वो देश का गदार है, वो पंजाब का गदार है, वो गंदी राजनीति करना चाहता है, वो देशद्रोही है। अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी का आदमी पंजाब के अंदर ऐसा बयान देता है, हम ट्रूडो के बयान को मान लेंगे? नरेंद्र मोदी से क्या नफरत है जी इनको मैं पूछना चाहता हूं। वो नरेंद्र मोदी जिसने साहबजादों का नाम वीर बाल दिवस कर दिया, हम बीजेपी से नहीं है क्या ट्रूडो की तारीफ करें अपने देश के प्रधानमंत्री की? क्या, क्या वो प्रधानमंत्री जिसमें आनंद अपना आ, अपना करतारपुर साहब में हालात इतने थे, जंग होने की तैयारी थी, जब ब्लू स्टार जब ऑपरेशन हुआ Pakistan के अंदर, बालाकोट के अंदर जंग की तैयारी थी, उसने कहा ये गुरु नानक देव जी का पवित्र दिन है, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, यहां से गुजरेंगे, मैं इसको खोलूंगा, मैं रक्षा करूंगा उन यात्रियों की। क्या खोला? मैं पूछना चाहता हूं, खोला? खतरनाक आतंकवादी भी नरेंद्र मोदी जी ने छोड़ दिए, कोई बात नहीं। ये हमारा सिख धर्म मानवता का प्रतीक है। इस मानवता के प्रतीक गुरु नानक देव जी महाराज के आगे सिर झुकाते हैं। हम नरेंद्र मोदी जी को गाली दें और ट्रूडो की तारीफ करें।
बेटा जी, मगर सवाल एक ये है कि जिस तरीके से वहाँ भी कई ऐसे इंडियंस रहते हैं, पंजाबी रहते हैं, और उन पर भी जिस तरीके का ये असर हुआ है, भारत और Canada के बीच में तमाम मुद्दे चल रहे हैं, गरमाए गए हुए।
मुझे बताइए, गुजराती के ऊपर असर क्यों नहीं हुआ?
महाराष्ट्र के लोग भी जाते हैं, मध्य प्रदेश के लोग भी जाते हैं, अपने अच्छे कारोबार करते हैं, डायमंड के व्यापारी हैं, कपड़े के व्यापारी हैं, उनके बच्चे खुशहाल हैं, भारत के तिरंगे झंडे को भी उठाते हैं। इनके हाथ में खालिस्तान का झंडा क्यों? क्या भारतीय नहीं है ये? नहीं भारतीय तो ना मानो, आप वहां पे जो झंडे उठाने उठाओ, पर भारत के आप ठेकेदार हैं, पंजाब के आप ठेकेदार हैं। कौन पंजाब के अंदर खालिस्तान की बात करता बता दीजिए। अगर 100 आदमी या 50 आदमी बाहर से फंडिंग आके खालिस्तान के नारे, जब कोई ब्लू स्टार, ब्लू स्टार का ऑपरेशन होता दिन आता है, आप नारे लगाते हो, उसको खालिस्तान कहेंगे? मुझे बताइए पूरे हिंदुस्तान के अंदर कहाँ खालिस्तान का नारा लगता है, बताइए। मैं आपसे सवाल पूछता हूं, पंजाब में बताइए कौन खालिस्तान का नारा लगाता है? 4 आदमी खालिस्तान के पंजाब में इनके, इनके भेजे हुए गुंडे नारे लगाएंगे तो खालिस्तान बन जाएगा? कौन सा खालिस्तान, कैसा खालिस्तान, खालिस्तान की तस्वीर क्या है? ये खालिस्तान 200 किलोमीटर का खालिस्तान, ये नहीं 200 किलोमीटर का खालिस्तान, ये Pakistan, ये गंगानगर बॉर्डर राजस्थान, ये जम्मू के अंदर पठानकोट, ये राजपुरा साहब, इसको खालिस्तान बनाएंगे? है क्या पंजाब के अंदर? क्या है पंजाब के अंदर?
आपने जिक्र किया जिस तरीके से ये खालिस्तान के नारे कौन लगाता है, जो लगाते थे वो जेल में बैठे हैं मगर सांसद बन गए हैं। अमृतपाल जी
तो सांसद बन गए तो हम क्या करें, हम उनके पीछे लग के खालिस्तान के नारे लगा दें? नहीं, सिमरनजीत सिंह मान को भी जिताया था, लोग बोले हैं पंजाब के, पीछे लग जाते हैं लोग।
पॉलिटिकली एक्टिविटी।
हमारा कर्तव्य बनता है धर्म के जिम्मेदार लोगों का, हमारा कर्तव्य बनता है राजनीतिक लोगों का, जब राष्ट्र को तोड़ने की, जब पंजाब को बर्बाद करने की बात आ जाए हम खड़े हों। हम नहीं खड़े हुए उस वक्त पंजाब बर्बाद हुआ, छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम हुआ, चौरासी के दंगे हुए, ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का कत्लेआम हुआ। कौन था जिम्मेदार? हम राजनीतिक लोग जिम्मेदार थे। आज फिर वो राजनीतिक लोग फिर उसी रास्ते पे चल पड़े जिस रास्ते पे उस वक्त कभी चले थे। मैं पंजाब के लोगों को कहना चाहता हूं, अपने बच्चों को बचाओ, अपनी जमीनों को बचाओ, अपनी पंजाबियत को बचाओ। पूरा हिंदुस्तान तरक्की के रास्ते पे चल चुका है, हर स्टेट। पंजाब अब नीचे जा रहा है सिर्फ इन चंद राजनीतिक लोग और चंद धर्म के जिम्मेदार लोगों के कारण।
बिट्टा जी, एक सवाल ये सबसे महत्वपूर्ण ये है कि जिस तरीके से बड़े बड़े जो गैंगस्टर्स हैं, कहा जाता है कि कनाडा में ही शरण लेकर बैठे हैं। गोल्डी बराड़ की बात कर लीजिए और ये खालिस्तानी जो एक्टिविटीज़ है हमने देखे हैं कि धड़ल्ले से कनाडा में होते हैं। और हम विदेश मंत्रालय की तरफ से एक बयान भी आया कि कनाडा ने जो भी आरोप लगाए हैं कोई सबूत पेश नहीं किया है। तो ऐसे में ये मुद्दा उठाकर कनाडा किसकी ओर इशारा कर रही है और क्यों ऐसी चीजें कर रही है?
देखो, कनाडा बचना चाहता है खुद। सरेआम नारे लग रहे हैं खालिस्तान के, तिरंगे झंडे का अपमान हो रहा है, महात्मा गांधी की मूर्ति को तोड़ा जा रहा है। एक तरफ तिरंगे झंडे होते हैं, हिंदुस्तान के लोग होते हैं जो सच्चे भारतीय होते हैं, उसमें कोई मेरा सरदार भाई तो दिखाई नहीं देता। एक तरफ खालिस्तान के झंडे होते हैं, क्यों भाई आप क्यों शरण देते हैं जो भारत को तोड़ने की बात करते हैं? आपने खालिस्तान मांग करनी है तो आज हिंदुस्तान के अंदर आके क्यों नहीं बोलते? हिंदुस्तान के लोग, सिख समाज के लोग क्यों नहीं बोलते? सबसे बड़ा सवाल है ये। सिर्फ ट्रूडो अपनी कुर्सी को बचाना चाहता है, वोट बैंक पॉलिटिक्स है। जैसे वोट बैंक पॉलिटिक्स ने पंजाब को बर्बाद किया, बत्तीस, तैतीस, चौंतीस साल से अभी तक पंजाब उठा नहीं। इसी तरीके से वोट बैंक पॉलिटिक्स के खातर वहां भी बर्बादी कर रहा। आज Canada दूसरा Pakistan बन चुका है, दूसरा आतंकवाद का अड्डा बन चुका है, दूसरा गैंगस्टर का अड्डा बन चुका है, दूसरा नार्को टेररिज्म का अड्डा बन चुका है Canada. Canada बदनाम हो रहा है पूरी दुनिया के अंदर। ये Canada जो नार्को टेररिज्म पूरी दुनिया में फैलाता है, ये Canada जो गैंगस्टर अपने पास खड़े रखता है और पंजाब के अंदर, हिंदुस्तान के अंदर, अभी आपने देखा होगा कहां कत्लेआम हुआ बॉम्बे के अंदर पूरे। अब सलमान खुर्शीद, अब वहां से धमकियां आएंगी। एक दाऊद इब्राहिम खत्म कर दिया, अब दाऊद इब्राहिम कहीं वहां जाके बन गए। इनकी ऐसी की तैसी कह देना चाहता हूं इनको, खालिस्तान ना कभी बना था, ना कभी बनेगा, ना कभी बने बनने देंगे। बनेगा तो गंदी हनेरी की तरह जख्मी शरीर बम्बों से जो आपने तोड़ा है, हमारी लाशों से गुजर जाएगा। हिंदुस्तान एक है, एक रहेगा। और गुरु महाराज की इस पवित्र धरती को, गुरु नानक देव जी महाराज की पवित्र धरती को, गुरु तेग बहादुर हिंद की चादर की पवित्र धरती को, उनके साहबजादों की, गुरुओं की धरती को अपमानित नहीं होने दिया जाएगा।
आपने गुरु साहब का जिक्र किया, अपमान का जिक्र किया, जिस तरीके से एक पंजाब का मुद्दा है और ज्ञानी हरप्रीत सिंह जो कि एसजीपीसी के प्रधान हैं, उन्होंने जिस तरीके से इस्तीफा दिया और तमाम लोग उनकी इस्तीफे को वापस लेने के लिए बातें रख रहे हैं। विरसा सिंह वल्टोहा का बयान से वो आहत हुए।
देखो, मैं एक बात आपको स्पष्ट कह दूं, जो हमारे जत्थेदार साहब होते हैं, कहीं के भी हों, अकाल तख्त साहब के हों या किसी गुरुद्वारा साहब के हों या बड़े ग्रंथी साहब हों, वो कुछ भी बोले, वो कुछ भी कहें, वो कई बार ऐसी चीजें भूल जाते हैं, पर हम उनका जवाब नहीं देते, हमारी औकात नहीं है।
आप जी
वो आतंकवादियों पे भी बोल जाते हैं, जिन्होंने मेरे पे बम चलाया उनके फेवर में बोल जाते हैं, पर हमारी हिम्मत नहीं है। हम मिट्टी में रुलते फिरते इंसान हैं कि हम जत्थेदार साहब को चैलेंज करें। जत्थेदार साहब बहुत एक महान हस्ती है। मैं किसी के बारे में कुछ नहीं कहना चाहूंगा, मैं इतना जरूर कहना चाहूंगा, हम थोड़े से, हमारी आबादी है, हम दो परसेंट की आबादी है पूरे दुनिया के अंदर। सिख कौम का मजाक ना उड़ाएं। सिख कौम का मजाक उड़ाने के लिए Canada, पूरे देश के अंदर Pakistan, आईएसआई सब शक्तियां लगी हुई हैं। सिख कौम का मजाक ना उड़ाएं। सब मिल करके अकाल तख्त साहब हों या जत्थेदार हो, जत्थेदार साहब हो, उनका मान सम्मान करें और इसके ऊपर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी पॉलिटिक्स और राजनीति ना करे, क्योंकि पंजाब एक तंदूर है। हल्की सी मिट्टी का तेल डाला, घी डाला, आग इतनी लगेगी कि ये फिर आग काबू नहीं आएगी।
मगर आपने विरसा सिंह वल्टोहा जी का जिक्र नहीं किया। आपने कहा कि मैं कोई पॉलिटिकल बयानबाजी नहीं करना चाहता, मगर ये बात जो आपने कही, जो बात आपने कही, ये बात तो वल्टोहा साहब भी भली भांति जानते होंगे।
देखो मैं नहीं, वल्टोहा, देखो जी, वल्टोहा जी ने बात की, अब क्या मैं उनको गाली निकालूं?
जी नहीं,
नहीं, आप, आप मुझे इससे ये सुनना चाहते हैं कि मैं उनके लिए कोई बुरा कहूं?
ठीक है ना। मैं, मैं तो स्पष्ट अकाल तख्त के जथेदार साहब की बात करता हूं। जब मैं अपनी एक बात बता दी कि मेरे पे हमला करने वालों ने अकाल तख्त साहब के जथेदार जिन्होंने इस्तीफा दिया, उन्होंने कहा इनको छोड़ दो, कई उन्होंने ऐसे बयान दिए भड़काऊ। पर मैं फिर कहूं, मैं मिट्टी में रुलता फिरता आदमी हूं, मैं पापी सिख हूं, गुनाहगार हूं, मेरे सिर पे दस्तार है, मैं पापी हूं, गुनाहगार हूं। सिख होना, पवित्र सिख होना बहुत बड़ी बात है। जब मैं जथेदार साहब के एक दूसरी पार्टी में रहा, मैं विक्टिम हूं, टेररिस्ट विक्टिम हूं, मैं जथेदार साहब के सामने एक शब्द का जवाब नहीं देता। कहां जथेदार साहब, कहां एम एस बिट्टा मिट्टी में रुलता फिरता। तो फिर आप ही सोच लो, कोई भी व्यक्ति हो, कोई भी दुनिया में व्यक्ति हो, जथेदार साहब की मर्यादा का हमें ध्यान रखना चाहिए और इस मसले को बैठ करके सुलझा लेना चाहिए ताकि पूरी दुनिया के अंदर इस पगड़ी का, सिख कौम का अपमान ना हो।
धन्यवाद, धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। तो आप सुन रहे थे एम एस बिट्टा को साफ तौर पर बेबाकी से तमाम हमारे सवालों का जवाब देते हुए नजर आए। नई दिल्ली से कैमरामैन प्रकाश गुप्ता के साथ मैं रवि मिश्रा, News18.